तो दोस्तों, क्या आपको पता है कि फॉर्च्यूनर जो नेताजी और शो ऑफ करने वालों की आधिकारिक गाड़ी है, जो आती है सैंतालीस लाख की, और जब वो बिकती है तो सबसे ज्यादा कौन कमाता है? टोयोटा नहीं, डीलर नहीं, लेकिन सरकार खुद इससे कमाती है, क्योंकि 18 लाख का टैक्स लगता है भाई साहब इस पर। वहीं डीलर बेचारा तो एक लाख रुपए ही कमाता है, और अगर आपको डीलर बेचारा लग रहा है तो टोयोटा की सोचो, वो बेचारे के तो पैंतालीस हजार ही हाथ में आते हैं। जो सैंतालीस लाख की गाड़ी है, इसमें एक्स शोरूम प्राइस आता है लगभग अड़तीस लाख के आसपास, और इसमें 22 परसेंट लग जाता है जीएसटी कंपनसेशन सेस और 28 परसेंट लगता है जीएसटी। और जो एक्स शोरूम से ऑन रोड में जो गैप है उसमें आता है लगभग पाँच लाख का रजिस्ट्रेशन, तो पाँच लाख ये पकड़ो और बारह तेरह लाख वो पकड़ो तो हो जाता है अठारह लाख। और वहीं डीलर को एक्स शोरूम प्राइस में एक दो परसेंट कमीशन मिलता है, बाकी कुछ उसके इंश्योरेंस वगैरह में कमा लेता है, तो एक लाख उसके बच जाते हैं। और जो टोयोटा है इतना सब कुछ बना रही है, उस भाई के हाथ में आता है मात्र पैंतालीस हजार। फिगर तो एग्जैक्ट कंपनी नहीं देती, बट टोटल कितनी गाड़ियां बिकी और जितना प्रॉफिट था उसे मिलाकर वे अपना मार्जिन बना लेते हैं। अब दोस्तों आप यहाँ से समझ सकते हैं कि गाड़ी की वैसे कीमत बहुत कम होती है और इसमें लगने वाला टैक्स इसके प्राइस को इतना ज्यादा बढ़ा देता है जिससे ये गाड़ियां इतनी महंगी हो जाती हैं। और ये तो कुछ भी नहीं है, अगर कोई कंपनी अपनी गाड़ियां किसी अदर कंट्री से मैन्युफैक्चर करके भारत में बेचती है तो उस गाड़ी का प्राइस सीधे डबल हो जाता है। अब आप सिंपल इस तरह से सोचें कि किसी कार को बनाने की कॉस्ट और कंपनी का मार्जिन लगा के वो पचास लाख की बैठती है और उस कार को बाहर से लाके इंडिया में बेचते हैं तो उसमें टोटल टैक्स लगभग पचास परसेंट के आसपास हो जाता है और वही पचास लाख की कार आपको एक करोड़ की मिलेगी। इन्हीं कारणों की वजह से कार इतनी महंगी हो जाती है। और तभी बहुत सी कार कंपनियां कार बनाने में कॉस्ट कटिंग करके कॉस्ट को कम रखते हैं, जिससे टैक्स लगा के गाड़ी की प्राइस हद से ज्यादा न बढ़ जाए। और वो कॉस्ट कटिंग गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी में करती है, क्योंकि कंपनी फीचर्स तो भर भर के देती है गाड़ियों में, लेकिन कॉम्प्रोमाइज करती है गाड़ी के बिल्ड क्वालिटी पर। वहीं हाई स्ट्रेंथ स्टील का इस्तेमाल वो बहुत कम करती है, जिससे कार की कॉस्ट को कम रखा जाए। जैसे मारुति की कार से हो गई, हुंडई, किया, ऐसे ही और भी बहुत सारी कंपनीज हैं इस प्रकार की ट्रिक को अपनाकर गाड़ियों को बेच रही हैं। लेकिन दोस्तों बहुत लोग फीचर्स को देख के और माइलेज को देख के गाड़ियां ले लेते हैं, पर सेफ्टी को बिल्कुल भी तब ध्यान में नहीं रखते हैं, जिसका खामियाजा कभी अनहोनी होने पर भुगतना पड़ता है। पर दोस्तों मेरा तो मानना है कि चाहे आपका बजट इतना ज्यादा ना हो, पर जितना भी आपका बजट है उसमें ये कोशिश करें कि जिन गाड़ियों की बिल्ड क्वालिटी फोर या फाइव स्टार रेटिंग के आसपास है उन्हीं कारों को आप लें, क्योंकि आजकल चार लाख से ऊपर के बजट में बहुत सारी फोर या फाइव स्टार रेटिंग कारें मार्केट में मौजूद हैं, जैसे निसान की Magnite, Tata Punch, Tata Tiago, Tata Altroz, Tata की टिगोर और रिनॉल्ट की काइगर। क्योंकि दोस्तों जब एक्सीडेंट होता है तब फीचर्स या माइलेज आपको नहीं बचाएगा, उस वक्त कार की बिल्ड क्वालिटी ही आपको कुछ हद तक सुरक्षित रख सकती है, इसलिए हमेशा सेफ कार को ही चुनें। तो दोस्तों यही वो कारण है जिस वजह से ये प्रोडक्ट बन रहे हैं। आपकी क्या राय है इसके बारे में नीचे comment करके जरूर बताएं। तो आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और साथ में चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।